Hello everyone, welcome to UPSC Adda247। मैं हूं अंकित चौधरी। 12 बज गए हैं, पॉलिटी का हमारा सेशन शुरू हो गया है। जो जो मेरे साथ जुड़ा हुआ है, good afternoon to all of you. I hope आप सो आप सब लोग बढ़िया होंगे और त्यौहार था राखी का तो अच्छा गया होगा, सबने साथ मिलकर मना लिया होगा आपने। और अब मेरे साथ जुड़ जाइए, क्लास शुरू हो गई है तो राखी के अगले ही दिन हम आपके साथ मौजूद हो गए हैं। क्लास को स्टार्ट करने के लिए एक बार सेशन को शेयर कर दीजिएगा सभी एस्पिरेंट्स के साथ, सभी ग्रुप्स में एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। Good afternoon, good afternoon, good afternoon all of you. चलिए, तो हम पार्लियामेंट वाले चैप्टर पर आ गए थे और पार्लियामेंट को हमने डिस्कस करना शुरू कर दिया था। पार्लियामेंट से जुड़ी हुई जो बातें हैं, जो प्रोविजन है, प्रावधान है, हमने वो देखने शुरू कर लिए थे। आज उसी में आगे बढ़ना है और I think हमने राज्यसभा का कॉम्पोजिशन क्या होता है वहां तक देख लिया था कि भाई राज्यसभा में कितने सदस्य होते हैं, कितने सदस्य आपके स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज से आते हैं और कितने आपके नॉमिनेटेड मेंबर्स होते हैं जिन्हें प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नॉमिनेट करते हैं, और वो कौन कौन सी फील्ड से हो सकता है। I think यहाँ तक हमने देख लिया था। एक बार जरा गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून, एक बार जरा मेरा रिवीजन करा दोगे, एक बार मुझे बता दोगे कि हमने यहाँ तक तो देख ही लिया था ना कि कितने मेंबर होते हैं राज्यसभा में और राज्यसभा के जो मेंबर है ये कैसे कैसे आते हैं कि भाई स्टेट और यूनियन टेरिटरीज वाले इलेक्शन के थ्रू आ रहे हैं और नॉमिनेटेड मेंबर्स को प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया नॉमिनेट कर रहे हैं, और चार फील्ड से हो सकते हैं, लिटरेचर, आर्ट, साइंस और सोशल सर्विस। गुड आफ्टरनून बच्चे, गुड आफ्टरनून। चलिए आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको फिर से रिमाइंड करा दूं, आ, हमारा मॉर्निंग बैच जिसका टाइमिंग है सुबह सात बजे से नौ बजे तक, सेवन टू नाइन ए एम इस बैच का टाइमिंग है, ये स्टार्ट हो चुका है। स्टार्ट हुआ है ये थर्ड ऑफ अगस्त से, तीन अगस्त से। इसमें अभी एनसीईआरटी की क्लासेस चल रही है कि भाई कौन सी एनसीईआरटी पढ़नी है, कैसे पढ़नी है, कौन कौन से टॉपिक आप कवर कर सकते हैं। आज सुबह जो क्लास हुई थी वो मैंने ही कंडक्ट की है, तो वो क्लासेस चल रही है सोलह तारीख से, सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त, सोलह अगस्त से इसमें जो आपकी पॉलिटी की क्लासेस है वो फुल फ्लेजेड शुरू हो जाएंगी और फिर लगभग एक महीने हम पूरी पॉलिटी जो है वो कवर करने वाले हैं। तो जो जो हमारे साथ जुड़ना चाहता है, कंप्लीट फाउंडेशन बैच है, प्रीलिम्स और मेंस इसमें पूरा कवर हो जाएगा, तो प्रीलिम्स और मेंस का पूरा सिलेबस आपका कवर हो जाएगा, जीएस का, इसके साथ साथ answer writing, essay writing, test series जो है प्रीलिम्स की वो भी आपकी कवर हो जाएगी। जो जुड़ना चाहता है बैच में कूपन कोड लगा लीजिएगा वाई तीन सौ पैंसठ, वाई थ्री सिक्सटी फाइव, जिससे बैच आपको एट्टी सेवन हंड्रेड रुपीज़ में मिल जाएगा। और हाँ, इसमें मेंटोरशिप भी आपको मिलता है, मेंटोरशिप अलग से भी हम लेकर आए हैं प्रोग्राम, एक महीने का प्रोग्राम है वैसे ये, जो बच्चा अलग से लेगा, लेकिन जो फाउंडेशन बैच में जुड़ गया आपको ये फ्री में मिल जाएगा मेंटोरशिप प्रोग्राम पूरे एक साल के लिए। आपके जो मेंटोर्स हैं वो आपके साथ जुड़े रहेंगे, आपके जो भी डाउट्स है, क्वेश्चंस है, क्वेरीज है, वो कवर होता चला जाएगा। ठीक है, तो जिसको एडमिशन लेना है ले सकते हैं आप। और हाँ, एनसीईआरटी का बैच भी आ गया है, ये रिकॉर्डेड और लाइव, यहाँ पर एनसीईआरटी की रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल जाएंगी और आपके डाउट क्लियरिंग सेशंस जो है उनकी लाइव क्लासेस चलने वाली हैं। तो यहाँ लाइव प्लस रिकॉर्डेड आपको दोनों चीजों का बेनिफिट मिल जाएगा। जो क्लासेस हैं वो रिकॉर्डिंग्स मिल जाएंगी उनकी और लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस हो जाएंगे। 15 अगस्त से ये प्रोग्राम लाइव हो जाएगा। जो बच्चे एनसीईआरटी पढ़ना चाहते हैं, जो बच्चे एनसीईआरटी कवर करना चाहते हैं थॉरली डिटेल में सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास तक की, वो इस प्रोग्राम में जुड़ सकते हैं। कूपन कोड वाई तीन सौ पैंसठ लगाएंगे तो ये प्रोग्राम आपको दो ढाई हज़ार रुपये के आसपास मिल जाएगा। चलिए भाई अब आगे बढ़ते हैं और शुरुआत कर देते हैं अपनी कॉम्पोजिशन ऑफ राज्यसभा पर आ गए थे। सर मेरी फर्स्ट क्लास है सर, क्या यूपीएससी का सिलेबस? भैया यूपीएससी का सिलेबस ही कवर करा रहे हैं। <clears throat> अब यूपीएससी का सिलेबस ही कवर करा रहे हैं और ये जो क्लासेस चल रहे हैं यूट्यूब पे ये फ्री क्लासेस ही हैं। चलो कॉम्पोजिशन ऑफ राज्यसभा पर आ गए थे। राज्यसभा में हमने देखा था 250 सीटें होती हैं, मैक्सिमम 250 सीटें हो सकती हैं। 250 में से 238 जो है 238 ये स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज, स्टेट्स राज्य और यूनियन टेरिटरीज संघ शासित प्रदेश जो है उनको दी जाती है। बची हुई 12 जो होती है वो क्या होती है, मनोनीत होती है, नॉमिनेटेड होती है। नॉमिनेशन कौन करता है? नॉमिनेशन करते हैं भारत के राष्ट्रपति, द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। ठीक है, यहां तक देख लिया था। एक बार मुझे बता दो कि क्या रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट्स कैसे आ रहे थे, एक बार मुझे रिमाइंड करा दोगे? Good afternoon, good afternoon, Radhe Radhe. एक बार मुझे रिमाइंड कराओगे? यहां तक हमने देख लिया था कि स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव कैसे आ रहे थे, इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू आ रहे थे। सब याद है या नहीं? जल्दी जल्दी बता दो मुझे एक बार। हाँ भाई जल्दी जल्दी बता दो, क्या सब याद है? <clears throat> एक बार जरा मुझे कमेंट में बता दो। गुड आफ्टरनून हो गई है भैया, गुड आफ्टरनून हो गई है, अब जो पूछ रहा हूं वो बता दो। यहां तक हो गया था, ठीक है, यहां तक हो गया था। चलिए ऑल राइट, तो हमने देख लिया था स्टेट्स के रिप्रेजेंटेटिव कैसे आ रहे हैं। फिर हमने यूनियन टेरिटरीज के देख लिए थे, यूनियन टेरिटरीज के देख लिए थे। जल्दी जल्दी बताते चलो यार। धन्यवाद, धन्यवाद आ, मराठी श्री कदम जी, धन्यवाद। यहां तक देख लिया था। यूनियन टेरिटरीज के देख लिए थे, बोलो। यूनियन टेरिटरीज के भी इनडायरेक्ट इलेक्शन के थ्रू आ रहे थे, system of proportional representation by means of a single transferable vote. Union territories हो गए थे। अरे भाई मुझे ऐसा लग रहा है बहुत ही सुस्त बैठे हो, ना तो आपने लाइक किया है, ना मुझे लग रहा है सेशन को शेयर किया है। जवाब देने में मैं देख रहा हूं दो चार पांच बच्चों के जवाब आ रहे हैं, सब ऐसे बैठे हो। भैया सुस्ती बैठना है क्लास में, जाओ मुंह धो के आओ पहले तो। ये ये हालात तो मुझे आप लोगों के ठीक नहीं लग रहे, ना लाइक्स दिख रहे हैं, ना शेयर दिख रहा है मुझे, ना ही एक्टिव दिख रहे हो क्लास में। ऐसे बैठे हुए हो सुस्त मरे मरे से कि हाँ पूछ रहे हैं पूछन दो, कोई कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये हालत हो रही है। बताइए भाई, हम भी तो त्योहार के बाद यहाँ पर खड़े हैं, पढ़ा रहे हैं, तो आप क्यों नहीं पढ़ सकते घर बैठे बैठे? आप लोगों की ऐसी हालत क्यों हो रही है? थोड़ा भैया एनर्जी लेकर आओ, एनर्जी लेकर आओ अपने अंदर, थोड़ी क्लास करनी है।
चलिए, जिसे याद नहीं है मैं दोबारा से बता देता हूं भैया, आप तो बता नहीं रहे, मैं ही बता देता हूं, आप छोड़िए मैं बता देता हूं आपको, रहने दीजिए, रहने दीजिए, आप बैठिए, बुजुर्ग हो गए हैं आप लोग, आपके आपसे नहीं हो पाएगा, मैं बता रहा हूं आपको। देखिए स्टेट्स जो है, स्टेट्स में इनडायरेक्ट इलेक्शन थे, स्टेट्स में इनडायरेक्ट इलेक्शन थे। हमने देखा था इनडायरेक्ट इलेक्शन में वोट कौन डाल रहा था, इनडायरेक्ट इलेक्शन में वोट डाल रहे थे हमारी स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर्स, लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्टेड मेंबर्स जो हैं वो वोट डाल रहे थे। सिस्टम कौन सा था? System of proportional representation by means of a single transferable vote. और वोटिंग कैसे हो रही थी? ओपन बैलेट से। मैंने आपको ओपन बैलेट का तरीका भी पूरा का पूरा समझा दिया था, ठीक है। उसके बाद यूनियन टेरिटरीज पे आए थे, केंद्र शासित प्रदेश, संघ शासित प्रदेश जो है, केंद्र शासित प्रदेश जो है, यहां पर भी क्या हो रहा है, यहां पर भी अप्रत्यक्ष चुनाव है, यहां भी क्या है, इनडायरेक्ट इलेक्शन है। क्या है? इनडायरेक्ट इलेक्शन, अप्रत्यक्ष चुनाव। और यहां पर भी कैसे चुनाव हो रहे हैं? System of proportional representation by means of a single transferable vote, वही सिस्टम है जो आपका स्टेट्स में लग रहा था। तो स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में दोनों में सेम सिस्टम लगता है इलेक्शन का, system of proportional representation by means of a single transferable vote. अब आपको याद यह रखना है कि राज्यसभा में, राज्यसभा में सारी की सारी केंद्र शासित प्रदेश जो है, सारी की सारी यूनियन टेरिटरीज, सारे के सारे संघ शासित प्रदेश जो हैं, उनको प्रतिनिधित्व नहीं मिलता। जितनी भी हमारी यूनियन टेरिटरीज हैं उन सभी को हमारी जो राज्यसभा है उसमें प्रतिनिधित्व नहीं मिलता, केवल आठ में से तीन को मिलता है, ठीक है। याद रखिएगा, यहां पर नाइन गलत लिखा है, पहले नौ हुआ करती थी, आज की डेट में आठ है। हमारे यहां जो आठ संघ शासित प्रदेश है, एट यूनियन टेरिटरीज है, एट में से केवल तीन को राज्यसभा में रिप्रेजेंटेशन मिलता है। कौन कौन सी तीन को, ये याद रखिएगा, ये वो तीन यूनियन टेरिटरीज हैं जिनके पास लेजिस्लेटिव असेंबली है। कौन कौन सी ऐसी यूनियन टेरिटरी है जिनके पास अपनी अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली है? एक हो जाएगी दिल्ली, एक हो जाएगी पुडुचेरी और एक हो जाएगी हमारी जम्मू और कश्मीर। तो यहां पर देख लीजिए, दिल्ली, पुडुचेरी, जम्मू और कश्मीर, केवल इन तीन को, ओनली these three, केवल और केवल इन तीनों को जो हमारी राज्यसभा है उसमें प्रतिनिधित्व, उसमें रिप्रेजेंटेशन मिलता है। ऐसा क्यों? क्योंकि बाकी बची हुई जो यूनियन टेरिटरीज है, इनके अलावा जो केंद्र शासित प्रदेश है उनकी पॉपुलेशन इतनी नहीं है कि उन्हें रिप्रेजेंटेशन दिया जाए। तो याद रखिएगा, आठ में से केवल तीन ऐसी यूनियन टेरिटरीज हैं जिनको राज्यसभा में रिप्रेजेंटेशन मिलता है। कौन कौन सी हैं? दिल्ली है, पुडुचेरी है और जम्मू और कश्मीर है। और ये तीनों वो हैं जिनके पास अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली है, अपनी विधानसभा है, ठीक है। फिर आ जाते हैं बारह नॉमिनेटेड मेंबर। बारह मेंबर्स हमारी राज्यसभा में बारह सदस्य ऐसे होते हैं जो मनोनीत होते हैं, नॉमिनेटेड होते हैं। इनका नॉमिनेशन कौन करता है? इनका नॉमिनेशन करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति इन्हें नॉमिनेट करते हैं। कौन कौन सी फील्ड से हो सकते हैं ये? चार फील्ड से हो सकते हैं, लिटरेचर, आर्ट, साइंस और सोशल सर्विस, ठीक है। चार फील्ड से हो सकते हैं, लिटरेचर, आर्ट, साइंस और सोशल सर्विस। तो ये चार फील्ड के लोग जो होते हैं इन्हें हमारे प्रेसिडेंट राज्यसभा में नॉमिनेट कर सकते हैं, मनोनीत कर सकते हैं। तो टोटल 12 मेंबर ऐसे होते हैं जिनका नॉमिनेशन होता है। ये हो गई हमारी राज्यसभा। तो राज्यसभा का कॉम्पोजिशन हमने समझ लिया है, ठीक है, ठीक है, राज्यसभा का कॉम्पोजिशन हमने समझ लिया है। अब बात करते हैं लोकसभा की। किसकी बात करते हैं? अब बात करते हैं लोकसभा की, ठीक है, लोकसभा पर आ जाते हैं। अब जो हमारी लोकसभा है, संविधान ये कहता है कि लोकसभा की अधिकतम स्ट्रेंथ, मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी हो सकती है? 550 हो सकती है। पहले तो ये याद रखना, संविधान ये कहता है कि हमारी जो लोकसभा है, लोकसभा की मैक्सिमम स्ट्रेंथ, अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? वो 550 हो सकती है, इससे ज्यादा नहीं होगी। लेकिन ये मैक्सिमम है, ये क्या है? अधिकतम है। जरूरी नहीं है कि 550 की 550 सीट्स जो है वो एलोकेटेड हो। जैसे आज की तारीख में, आज की तारीख में जो हमारी लोकसभा है उसमें मैक्सिमम कितने मेंबर बैठते हैं? पांच सौ तिरालीस, 543। तो अभी 7 सीटें ऐसी हैं, 7 सीट्स ऐसी हैं जो एलोकेट नहीं की गई है। तो ये याद रखिएगा, अधिकतम कितनी हो सकती है? 550। लेकिन फिलहाल के लिए 550 की 550 सीटें जो हैं वो आवंटित नहीं की गई हैं, केवल उसमें से पांच सौ तिरालीस, 543 सीट्स ऐसी हैं जो एलोकेट की गई हैं स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज को। पहली बात समझ में आई? बोलो, पहली बात समझ में आई? मैक्सिमम कितनी हो सकती है? 550 हो सकती है, लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि 550 की 550 एलोकेटेड है, आवंटित है। अभी कितनी आवंटित है, अभी कितनी एलोकेटेड है? केवल 543 एलोकेटेड है। अब ये जो 550 सीट्स होती हैं, इसमें से 530 सीटें राज्यों को दी जाएंगी और बची हुई 20 सीटें किसे दी जाएंगी? यूनियन टेरिटरीज को। ये याद रखिएगा, इसमें से 530 सीटें, 550 में से 530 सीटें जो हैं ये किसे दी जाएगी? ये दी जाएंगी राज्यों को, स्टेट्स को। बची हुई कितनी रह गई? 20 सीटें, वो किसे दी जाएगी? वो दी जाएगी संघ शासित प्रदेशों को, यूनियन टेरिटरीज को। क्लियर बात? क्लियर है बात? ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। तो टोटल 550 सीट्स हो सकती है, जिसमें से 530, 530 हम राज्यों को देंगे, बची हुई 20 किससे दी जाएंगी? यूनियन टेरिटरीज को। आज की डेट में पूरी 550 एलोकेटेड नहीं है, कितनी है? 543 है। इस टाइम 543 मेंबर हैं हमारी लोकसभा में। At present the Lok Sabha has 543 members, ठीक है, 543 मेंबर्स। पहले, आज से पहले हमारी जो लोकसभा है इसमें भी नॉमिनेटेड मेंबर हुआ करते थे, लेकिन अब नहीं है। पहले यह सिस्टम चला करता था कि प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया दो एंग्लो इंडियन को लोकसभा में नॉमिनेट कर सकते हैं, लेकिन वो सिस्टम खत्म हो चुका है। ठीक है, ये याद रखना, आज की डेट में लोकसभा में कोई भी नॉमिनेटेड मेंबर नहीं है, कोई मनोनीत सदस्य नहीं है। पहले हुआ करते थे दो सदस्य किसके? एंग्लो इंडियन समुदाय के, अब नहीं है, वो सिस्टम खत्म हो चुका है।
चलिए भाई अब आ जाते हैं, ये जो 530 सीटें स्टेट्स को दी जाएंगी, ये जो 530 सीटें राज्यों को दी जाएंगी, यहां पर इलेक्शन किस प्रकार होगा, ठीक है। अब इस बात को समझ रहे हैं, यहां पर चुनाव जो होगा, इलेक्शन जो होगा वो किस प्रकार होगा। सबसे पहले हमें याद रखना है लोकसभा के जो चुनाव होंगे, लोकसभा के जो चुनाव होंगे ये होंगे डायरेक्ट, प्रत्यक्ष। कैसे होंगे बच्चे? डायरेक्ट चुनाव होंगे, प्रत्यक्ष चुनाव होंगे। राज्यसभा के चुनाव कैसे हो रहे थे? राज्यसभा के चुनाव थे अप्रत्यक्ष, इनडायरेक्ट। लेकिन लोकसभा के चुनाव कैसे होते हैं? Direct election. डायरेक्ट का मतलब क्या है? डायरेक्ट इलेक्शन का मतलब यह होता है कि जहां पर जनता सीधे तौर पर वोट डालती है, जैसे लोकसभा के चुनाव। तो सबसे पहले तो याद रखना है, the representative of states in the Lok Sabha are elected directly by the people. ठीक है, समझ। लोकसभा कैसे है? डायरेक्ट है, प्रत्यक्ष है। प्रत्यक्ष चुनाव कौन से होते हैं? प्रत्यक्ष चुनाव वो होते हैं जहां पर नागरिक, सिटीजन्स डायरेक्टली वोट डालते हैं, सीधे तौर पर वोट डालते हैं। तो लोकसभा के चुनाव ऐसे होंगे। अब चुनाव करवाए कैसे जाते हैं, थोड़ा सा मैं आपको वो समझा रहा हूं, ठीक है। चुनाव करवाए कैसे जाते हैं थोड़ा सा मैं आपको वो बता देता हूं। देखिए क्या किया जाता है, लोकसभा के चुनाव कराने के लिए, लोकसभा के इलेक्शन कंडक्ट कराने के लिए जो स्टेट्स होते हैं, जो हमारे राज्य होते हैं, स्टेट्स होते हैं, राज्य होते हैं, राज्यों को आप टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में ब्रेक डाउन कर देते हो, निर्वाचन क्षेत्र कहा जाता है। क्या करते हो आप? आप निर्वाचन क्षेत्रों में उसे तोड़ देते हो। दोबारा रिपीट कर रहा हूं, लोकसभा के चुनाव कराने के लिए आप क्या करते हैं, आप राज्यों को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में तोड़ देते हैं। You break down the states in smaller territorial constituency. और ये जो टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी होती है, ये जो निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, चुनाव इन निर्वाचन क्षेत्रों में होते हैं। प्रत्यक्ष तौर पर, प्रत्यक्ष रूप से चुनाव जो होता है वो निर्वाचन क्षेत्रों में होता है। तो यहां पर क्या होता है, जनता अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र जहां पर वो रहती है, जनता अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र में जाती है, वोट डालती है और अपने निर्वाचन क्षेत्र के एक प्रतिनिधि को जिताकर लोकसभा भेज देती है। The citizens residing in their respective territorial constituency, they vote and they elect their representative and send that representative to the Lok Sabha. Clear हुई बात? बोलिए, क्लियर हो गई बात? तो सिस्टम क्या बना, हम क्या करते हैं, हम राज्यों को छोटे-छोटे राज्यों को छोटे-छोटे निर्वाचन क्षेत्र, टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में ब्रेक डाउन कर देते हैं। इन टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में, निर्वाचन क्षेत्रों में प्रत्यक्ष सीधे तौर पर वोटिंग होती है। वोट कौन करता है? भारत की जनता करती है, सिटीजन्स करते हैं। और ये क्या करते हैं, वोट डाल के अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों के प्रतिनिधियों को लोकसभा तक पहुंचा देते हैं। बोलिए बात क्लियर? क्लियर हो गई बात? बोले जल्दी जल्दी बताओ यार, इतना लेट नहीं, लेजी नहीं होना इतना, जल्दी जल्दी बताओ जिससे तेजी से आगे बढ़े, ठीक है।
अब जो चुनाव होता है वो किस सिस्टम पे होता है? चुनाव होता है यहां पर universal adult suffrage. Election is based on universal adult suffrage, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज। अब देखिए यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज का मतलब क्या है, ठीक है, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज का मतलब क्या है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का मतलब क्या है। अनुच्छेद 326, आर्टिकल नंबर 326, अनुच्छेद 326 ये अधिकार देता है कि भारत में जो भी नागरिक, भारत का जो भी नागरिक 18 साल से ऊपर है, 18 साल से ऊपर है और उसका नाम वोटिंग लिस्ट में है, उसका नाम वोटिंग लिस्ट जो होती है उसमें शामिल है, तो फिर वो लोकसभा के चुनाव में वोट डाल सकता है। ठीक है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज, इसका मतलब क्या है? भारत का जो भी नागरिक 18 साल का है या उससे ऊपर है और उसका नाम वोटिंग लिस्ट में आता है, वो वोट डाल सकता है लोकसभा के चुनाव में। बोलिए बात क्लियर हो गई? यह है आपका यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज। तो भारत में जो लोकसभा के चुनाव होते हैं, भारत में जो लोकसभा के चुनाव होते हैं वो किसके आधार पर होते हैं? सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, जहां पर भारत का प्रत्येक व्यक्ति जो 18 साल से ऊपर है और जिसका नाम वोटिंग लिस्ट में शामिल है वो अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र में वोट डाल सकता है। बस ये याद रखिएगा, वोट आप अपने निर्वाचन क्षेत्र में ही डालेंगे, ठीक है, वोट आप अपने निर्वाचन क्षेत्र में ही डालेंगे। बोलिए बात क्लियर? बात क्लियर? वोट आप अपने अपने निर्वाचन क्षेत्र में ही डालेंगे, जहां पर आप रजिस्टर्ड वोटर हैं, केवल वोट वहीं डालेंगे, कहीं और आप नहीं डाल सकते। क्लियर हो गई बात? <clears throat> बात क्लियर हो गई। अब देखिए, जब हम आजाद हुए थे, मैं बात कर रहा हूं 1947 की, मैं बात कर रहा हूं 1947 की, 1947 की मैं बात कर रहा हूं, ठीक, 1947 की, जब भारत आजाद हुआ था। और हमारे यहां जो पहला चुनाव हुआ, लोकसभा का चुनाव हुआ, वो इक्यावन बावन में हुआ था। 1951 52 में हमारे पहले लोकसभा के चुनाव हुए और बावन में, उन्नीस सौ बावन में हमारी प्रथम लोकसभा, पहली लोकसभा जो है वो चुनकर आ गई थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ सैंतालीस में विशाल गौरव जी, जितनी बार, जितनी बार मैसेज करना उतनी बार मैसेज करो, जवाब अब आपको एक बार भी नहीं मिलेगा। मैंने क्वेश्चन देख लिया था, मैं जवाब देता, जवाब एक भी बार नहीं मिलेगा, जितनी बार मैसेज करना उतनी बार करो। चलो, उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत आजाद हुआ, उस समय जो वोटिंग राइट दिया गया था उसके लिए उम्र थी 21 साल, 21 इयर्स।
जब सैंतालीस में भारत आजाद हुआ और हमारे यहां उसके बाद पहली बार लोकसभा का चुनाव हुआ तो वहां पर एज कितनी थी? वोटिंग एज थी 21 साल। अभी भी अभी भी अगर आप भारत का संविधान निकालकर पढ़ोगे ना तो वहां पर अनुच्छेद 326, आर्टिकल नंबर 326 में, अनुच्छेद 326 में अभी भी अगर आप निकालकर पढ़ते हो यही लिखा हुआ है, वोटिंग एज 21 साल लिखी हुई है, अभी भी चेंज नहीं किया है। हालांकि संविधान में संशोधन हो चुका है, संविधान में संशोधन हो चुका है, लेकिन उसके बाद भी जब आप संविधान को पढ़ने जाओगे और वहां पर देखोगे 326, तो उसमें यही लिखा हुआ है कि वोटिंग एज कितनी है, 21 साल है। लेकिन अब नहीं है, अब कितनी है, 18 साल हो चुकी है। तो जब देश आजाद हुआ था तब हमारे यहां वोटिंग एज कितनी थी, 21 साल थी। इसको आगे चलकर कम किया गया, किसके थ्रू किया गया? कम किया गया sixty first constitutional amendment act 1988 से। 1988 1988 में sixty first constitutional amendment act लाया गया, जिस एक्ट के अंतर्गत जो वोटिंग एज है लोकसभा के चुनाव में और राज्यों में विधानसभाओं के चुनाव में, उसे घटा दिया गया। पहले वो 21 हुआ करती थी, 21 से हटा के कितनी कर दिया गया, 18 वर्ष कर दी गई। तो ये याद रखना कब की गई थी, 1988 में की गई थी, 1988 में की गई थी। किसके जरिए की गई थी, sixty first constitutional amendment act के थ्रू की गई थी। इतनी बात क्लियर, इतनी बात क्लियर हो गई? बोलो, इतनी बात क्लियर हो गई। शुरुआत में कितना था, 21 था, 1988 में, 1988 में sixty first constitutional amendment act के थ्रू कितनी कर दी गई, 18 वर्ष कर दी गई। आज की डेट में कितनी है, 18 ईयर्स है। यहां पर एक चीज और कनेक्शन बता देता हूं, एक चीज और बता देता हूं। देखिए, भारत में चुनाव कराने के लिए कौन सी संस्था बनाई गई है? भारत में लोकसभा विधानसभाओं के चुनाव कराने के लिए संस्था कौन सी बनाई गई है, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है कहा जाए तो वो है आपका इलेक्शन कमीशन, निर्वाचन आयोग, है ना, इलेक्शन कमीशन, निर्वाचन आयोग। देखिए, भारत में लोकसभा के चुनाव, राज्यसभा के चुनाव, भारत में विधानसभा के चुनाव, विधान परिषद के चुनाव, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का चुनाव, ये सब कौन कराता है? ये सब कराता है चुनाव आयोग, इलेक्शन कमीशन। इलेक्शन कमीशन के बारे में कहां दिया गया है? दिया गया आर्टिकल नंबर 324, आर्टिकल नंबर 324। देखिए संविधान क्या कहता है, ठीक है, संविधान क्या कहता है, ठीक है, संविधान क्या कहता है जरा सुनिएगा। संविधान यह कहता है कि जो आपका चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन है, इलेक्शन कमीशन में एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर सीईसी, मुख्य चुनाव आयुक्त।
अनुच्छेद 324 आर्टिकल 324, इसमें चुनाव आयोग के बारे में प्रावधान किया गया, इलेक्शन कमीशन के बारे में प्रोविजन है। यह क्या कहता है कि भारत में जो चुनाव आयोग है इसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त होंगे, एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होंगे, और इनके अलावा, समझना इस बात को, इनके अलावा उतने इलेक्शन कमिश्नर्स होंगे जितने राष्ट्रपति बताएंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के अलावा उतने इलेक्शन कमिश्नर्स होंगे जितने कौन बताएगा, भारत के राष्ट्रपति बताएंगे। शुरुआती दौर में क्या हुआ था, जब चुनाव आयोग बनाया गया 1950s के दौर में, तब क्या हुआ था, इसमें केवल एक मुख्य चुनाव आयुक्त हुआ करता था। तो तब तक हमारा चुनाव आयोग सिंगल मेंबर बॉडी हुआ करता था। क्यों? क्योंकि इसमें एक मुख्य चुनाव आयुक्त हुआ करता था और कोई भी अन्य चुनाव आयुक्त नहीं थे और इलेक्शन कमिश्नर्स नहीं थे। फिर क्या हुआ, 1988 में, 1988 में 61st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू क्या किया गया, हमारे यहां वोटिंग एज कम कर दी गई। अब जरा आप मुझे एक छोटी सी बात समझाना, जब आप वोटिंग एज को कम कर दोगे तो चुनाव आयोग पे बर्डन बढ़ जाएगा, भार बढ़ जाएगा, हां या ना? बताओ बताओ। जब आप वोटिंग एज कम कर दोगे तो चुनाव आयोग जो है, चुनाव आयोग के ऊपर बर्डन बढ़ जाएगा या नहीं बढ़ जाएगा, भार बढ़ जाएगा या नहीं बढ़ जाएगा, मुझे बता दो बस। क्योंकि भैया अगर आपने वोटिंग एज कम कर दी तो ज्यादा से ज्यादा लोग वोट डालने के लिए एलिजिबल हो गए, तो मतलब अब आपको वोटिंग लिस्ट में इन लोगों का नाम भी शामिल करना पड़ेगा, इन लोगों का नाम भी शामिल करना पड़ेगा, तो भार तो बढ़ गया। इसी वजह से क्या हुआ था 1989 में, 1989 में जो हमारा चुनाव आयोग है इसमें दो अन्य चुनाव आयुक्तों को जोड़ा गया था। इसमें दो अन्य चुनाव आयुक्तों को जोड़ा गया था। क्यों जोड़ा गया? क्योंकि 61st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम की वजह से क्या हुआ है, भार बढ़ गया था। ठीक हो गई बात? तो मैं सिर्फ वो कनेक्शन करवा रहा हूं आपको, ठीक है, मैं सिर्फ वो कनेक्शन बता रहा हूं कि आपको याद रहे कि भाई 1989 में दो चुनाव आयुक्त और जोड़े गए थे। क्यों जोड़े गए थे? क्योंकि इलेक्शन कमीशन के ऊपर बर्डन बढ़ गया था, भार बढ़ गया था। क्लियर हो गई बात? ठीक है, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। तो ये याद रखिएगा, हमारे यहां वोटिंग एज जो है, हमारे यहां वोटिंग एज जो है अब कितनी है, वो है 18 वर्ष, 18 इयर्स। कहां दी गई है? वो दी गई है आपके आर्टिकल नंबर 326, 326 में दी गई है। कब रिड्यूस की गई थी? ये रिड्यूस की गई थी 1988 में। किसके जरिए की गई थी? 61st कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जरिए यह काम किया गया था। ठीक हो गई बात? चलो आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। अब आते हैं रिप्रेजेंटेशन ऑफ यूनियन टेरिटरीज। हमने राज्यों का तो देख लिया, हमने स्टेट्स का तो देख लिया कि भाई हमारा संविधान ये कहता है कि राज्यों के जो प्रतिनिधि आएंगे वो कैसे आएंगे? वो आएंगे प्रत्यक्ष चुनाव से। कैसे आएंगे? डायरेक्ट इलेक्शन। किसके थ्रू आएंगे? डायरेक्ट इलेक्शन, प्रत्यक्ष चुनाव।
और डायरेक्ट इलेक्शन के लिए क्या किया जाएगा? डायरेक्ट इलेक्शन के लिए जो राज्य है उसे आप टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी निर्वाचन क्षेत्रों में ब्रेक डाउन कर देते हो, तोड़ देते हो। ये तो हमने देख लिया। अब आते हैं इस बात पर कि हमारी जो यूनियन टेरिटरीज हैं, हमारी जो यूनियन टेरिटरीज हैं, संघ शासित प्रदेश हैं, संघ शासित प्रदेश के जो प्रतिनिधि लोकसभा पहुंचेंगे वो कैसे पहुंचेंगे? क्या संविधान यह कहता है कि प्रत्यक्ष चुनाव होगा या संविधान यह कहता है कि अप्रत्यक्ष चुनाव होगा? अब उस बात को समझ लेते हैं, ठीक है, अब उस बात को समझते हैं। सबसे पहली चीज तो जब हम बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज की, तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने यूनियन टेरिटरीज के लिए कोई डायरेक्ट इलेक्शन का प्रोविजन नहीं किया है। कॉन्स्टिट्यूशन में यह लिखा गया है कि पार्लियामेंट, कौन? संसद, पार्लियामेंट संसद कानून बनाकर, लॉ बनाकर, क्या बनाकर? कानून बनाकर, लॉ बनाकर यह बता सकती है कि जो हमारी यूनियन टेरिटरीज हैं, संघ शासित प्रदेश हैं, इनके प्रतिनिधि लोकसभा तक कैसे पहुंचेंगे। तो याद रखिएगा, स्टेट्स के लिए, राज्यों के लिए संविधान में लिखा गया है कि प्रत्यक्ष चुनाव होंगे, डायरेक्ट इलेक्शन होंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं यूनियन टेरिटरीज की, जब हम बात करते हैं संघ शासित प्रदेशों की, तो संघ शासित प्रदेश के लिए ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है। संविधान में क्या लिखा गया? संविधान में लिखा गया है कि हमारा, हमारी पार्लियामेंट, देश की संसद कानून बताकर यह बताएगी कि भाई जो हमारी यूनियन टेरिटरीज है, संघ शासित प्रदेश है, इनके प्रतिनिधि, इनके रिप्रेजेंटेटिव्स लोकसभा तक कैसे आएंगे, क्या प्रत्यक्ष चुनाव से आएंगे, क्या अप्रत्यक्ष। इतनी बात क्लियर? बोलो, इतनी बात क्लियर हो गई? इतनी बात क्लियर हो गई? जल्दी बताइए। तो ये कौन बताता है? ये बताती है पार्लियामेंट, ये बताती है संसद। क्या पार्लियामेंट ने बताया है? तो सही जवाब है हां, पार्लियामेंट ने बताया है। पार्लियामेंट ने एक कानून पास किया है, कानून का नाम यहां पर दिया गया 1965 में, union territories direct election to the house of the people act 1965। केंद्र शासित प्रदेश लोगों के सद, ओ, सॉरी, लोगों के सदन का प्रत्यक्ष चुनाव अधिनियम, लोगों के सदन छोड़ो, लोकसभा, ठीक है। तो हां, हमारी संसद ने, हमारी पार्लियामेंट ने प्रोविजन किया है। कैसे किया है? कानून बनाकर किया है। कब बनाया था कानून? बनाया था 1965 में। कानून का नाम क्या है? लोकसभा, सॉरी, यूनियन टेरिटरी, संघ शासित प्रदेश, direct election to the house of the people, संघ शासित प्रदेश लोकसभा का प्रत्यक्ष चुनाव अधिनियम है 1965 का, जिसमें दिया गया है कि क्या होगा, प्रत्यक्ष चुनाव होंगे, डायरेक्ट इलेक्शन होंगे।
और इस बात को यार याद रखना, बच्चे ना इस बात को भूल जाते हैं और इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। हाँ, हमारे यहां राज्यों में भी और हमारे यहां संघ शासित प्रदेश दोनों में ही डायरेक्ट इलेक्शन का प्रोविजन है लोकसभा के लिए, दोनों में ही डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन स्टेट्स के लिए तो डायरेक्टली डायरेक्ट इलेक्शन की बात कर देता है, लेकिन यूनियन टेरिटरीज के केस में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन पार्लियामेंट के ऊपर यह रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ देता है कि आप बताइए कि कैसे चुनाव होने चाहिए। पार्लियामेंट ने डायरेक्ट इलेक्शन का ही प्रोविजन किया है, तो याद रखना कॉन्स्टिट्यूशन ने नहीं किया है, संसद ने किया है, पार्लियामेंट ने किया है, कानून बनाकर 1965 में। क्लियर हो गई बात? बोलिए क्लियर हो गई? धन्यवाद धन्यवाद आपको भी भैया, रक्षाबंधन मुबारक। बोलो बात क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई? अगर यहां तक सब क्लियर हो गया तो आगे बढ़ जाते हैं, अगर यहां तक सब क्लियर हो गया तो आगे बढ़ जाते हैं। और मैं देख रहा हूं भैया बच्चे ज्यादा हैं, लाइक्स की संख्या कम है, ऐसा कैसे हो जाता है मुझे समझ में नहीं आता। मतलब ऐसा कैसे हो जाता है मुझे आज तक समझ में नहीं आया कि बच्चा ज्यादा और लाइक्स की संख्या कम। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए फिर आगे बढ़ रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम देख लेते हैं लोकसभा से जुड़े हुए कुछ प्रावधान। हमारी जो लोकसभा है, लोकसभा से जुड़े हुए कुछ प्रावधान जो हैं अब समझ लेते हैं। सबसे पहला तो है टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी, निर्वाचन क्षेत्र, प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र। ये मैंने अभी वैसे आपको थोड़ी देर पहले समझाया था, दोबारा समझा देता हूं, अभी समझाया था लेकिन दोबारा समझा देता हूं। देखिए होता क्या है, लोकसभा का चुनाव जो होता है, लोकसभा का चुनाव वो पूरे देश में होता है। लोकसभा के जो प्रतिनिधि आते हैं वो तो पूरे भारत से आते हैं ना, तो लोकसभा का चुनाव पूरे भारत में कराया जाता है। होता क्या है, हम लोकसभा के चुनाव के लिए जो राज्य होते हैं, स्टेट्स होते हैं, इनको छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में तोड़ देते हैं। We divide the states and union territories into smaller territorial constituency. और जो असल चुनाव होता है, जो वोटिंग होती है, वो कहां होती है? वो होती है इन निर्वाचन क्षेत्रों में, टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में। ठीक है, आप भारत के जिस भी हिस्से में रहते हो, आप भारत में कहीं भी रहते हो, आपका घर जो है वो किसी ना किसी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में ही पड़ता है, किसी ना किसी निर्वाचन क्षेत्र में ही पड़ता है। तो हमने क्या किया, हमने पूरे भारत में जितने राज्य हैं और संघ शासित प्रदेश हैं, क्योंकि संघ शासित प्रदेशों में भी हमने क्या किया है, प्रत्यक्ष चुनाव की ही प्रणाली अपनाई है। तो जितने भी स्टेट्स हैं और यूनियन टेरिटरीज हैं, we divide them into smaller territorial constituency, और इन्हीं टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक्चुअल वोटिंग होती है। और हर टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी, हर निर्वाचन क्षेत्र अपने अपने प्रतिनिधि को वोट डालकर इलेक्ट कर कर लोकसभा तक भेज देता है। क्लियर? बोलिए, क्लियर हो गई बात?
क्लियर हो गई बात? तो ये हो गया टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी का। बोलो जल्दी जल्दी बता दो, जल्दी जल्दी बता दो, यहां तक क्लियर हो गया तो मैं इसके इसके आगे की बात बताऊं आपको। एक काम करते हैं, Purnima Singh sir PubEd complete हो जाएगा। मेरे बच्चे मैं एक काम करता हूँ, पॉलिटिकल साइंस भी यहीं कंप्लीट करा देता हूँ, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन भी यहीं कंप्लीट करा देता हूँ, फिर ज्योग्राफी की क्लास ले लेता हूँ वो भी यहीं कंप्लीट करा दूंगा, है ना, फिर फिलोसफी स्टार्ट कर देता हूँ वो भी यहीं कंप्लीट करा दूंगा। सारी चीजें एक क्लास में कवर कर लोगे। Madam you are talking about public administration. Public administration अपने आप में एक ऑप्शनल होता है, ऑप्शनल होता है वो, उसमें ना गहराई में जाके चीजों को पढ़ना पड़ता है। ऐसे कवर हो जाती सारी चीजें तो ये यूपीएससी का पेपर नहीं होता। ऑप्शनल है, अलग से पढ़ना पड़ेगा, अलग से पढ़िए उसे जाकर, ठीक है। चलो अब मैं आपको बता देता हूं ये टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में तोड़ता कौन है। टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में तोड़ता कौन है। सबसे पहले तो मैं सबको बता दूं ये बात, सबको एक बात बता दूं, ये कोई मजाक नहीं है। अगर आपको लग रहा हो ना यूपीएससी कोई मजाक है कि सब कुछ एक क्लास में कवर कर लेंगे, यहां से कवर कर लेंगे, वहां से कवर कर लेंगे, it is a very bad strategy. मैं आपको बता रहा हूं यह बहुत खराब स्ट्रैटेजी है आप लोगों की। अगर आपको ईमानदारी से यूपीएससी क्लियर करना है ना तो यूपीएससी के लिए मेहनत लगती है। जो अभी मैं देख रहा हूं करा दो सर सब यहीं यहां, ये बैठे हैं कोई चहल, करा दो सर सब यहीं यहां। भैया ये यूपीएससी का एग्जाम है, ये एसएससी नहीं है, ये रेलवे का एग्जाम नहीं है, ये जीडी का एग्जाम नहीं है, कहीं आपको लग रहा हो ये कोई ऐसा वैसा एग्जाम नहीं है, यूपीएससी का एग्जाम है। और यूपीएससी में जब आप ऑप्शनल की बात करते हैं ना, ऑप्शनल सब्जेक्ट की, कभी अगर ढंग से जाकर यूपीएससी का नोटिफिकेशन पढ़ोगे ना, वहां पर पता क्या लिखा गया, वहां पर लिखा गया जो आपके आर्ट्स साइड के सब्जेक्ट है, जो आर्ट्स साइड के सब्जेक्ट हैं, वहां पर मास्टर्स लेवल तक की क्वेश्चंस आएंगे, मास्टर्स लेवल तक के। क्या एम लक्ष्मीकांत की किताब आपके मास्टर्स लेवल तक के क्वेश्चन को डील कर लेगी? हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो भैया ये याद रखना, दिस इज दिस, अगर आप अपनी लाइफ के साथ, अगर आप अपने सिलेक्शन के साथ खिलवाड़ करना चाहते हैं और आप सोचते हैं सब कुछ फ्री क्लासेस में आपको मिल जाएगा, आप बिल्कुल कीजिए, मेरा कुछ नहीं जाएगा, आपका करियर है। लेकिन ये यूपीएससी की तैयारी है, यहां पर चीजों को लग के करना पड़ता है, डिटेल में जाके समझना पड़ता है। और आप बात कर रहे हो ऑप्शनल की, ऑप्शनल तो चीज ही अलग हो जाती है। हम जीएस पढ़ रहे हैं, हम एम लक्ष्मीकांत कवर कर रहे हैं, optional is a very different thing. आपको उसे गहराई में जाकर पढ़ना पड़ेगा, गहराई में जाकर समझना पड़ेगा, याद रखिएगा।
ठीक है, तो प्लीज ऑप्शनल को अच्छे से पढ़िए, गहराई में जाकर पढ़िए, हंसी मजाक मत कीजिए ऑप्शनल के साथ। ये ये सिलेक्शन देता भी है और ये सिलेक्शन छीन भी लेता है, मैं बता रहा हूं। बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, डिटेल में जाकर पढ़ना पड़ेगा। थोड़ी बहुत चीजें जीएस से कवर हो जाएंगी, but otherwise it is going to take a lot of effort to cover your optional. चलो वापस आ जाता हूं टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी पे। देखिए भाई होता क्या है, ठीक है, अब होता क्या है समझिएगा। टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में डिवाइड तो कर दोगे आप, आप एक राज्य को निर्वाचन क्षेत्र टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में विभाजित तो कर दोगे, लेकिन करेगा कौन? कौन करता है ये काम? ये काम करता है परिसीमन आयोग, डीलिमिटेशन कमीशन। ठीक है, ये याद रखिएगा, यहां लिख रहा हूं, यहां लिख देता हूं ऊपर, डीलिमिटेशन कमीशन, परिसीमन आयोग, डीलिमिटेशन कमीशन, परिसीमन आयोग। ठीक है, तो राज्यों को राज्यों को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्र टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में विभाजित कौन करता है, डिवाइड कौन करता है? वो करता है परिसीमन आयोग, डीलिमिटेशन कमीशन। डीलिमिटेशन कमीशन बनाता कौन है और इसमें अपॉइंटमेंट कौन करता है वो भी समझ लेना। डीलिमिटेशन कमीशन जो होता है परिसीमन आयोग, इसको बनाती है हमारी पार्लियामेंट। इसको कौन बनाती है? हमारी पार्लियामेंट बनाती है, पार्लियामेंट। ठीक है, लेकिन इसमें अपॉइंटमेंट कौन करता है? नियुक्ति इसमें करते हैं राष्ट्रपति। समझ में आई बात? याद रखिएगा, राज्यों को छोटे छोटे निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित कौन करता है? वो करता है आपका डीलिमिटेशन कमीशन, परिसीमन आयोग कहते हैं हम इसे हिंदी में। परिसीमन आयोग का गठन कौन करता है? गठन करते हैं पार्लियामेंट। ठीक है, इसमें नियुक्ति कौन करता है, अपॉइंटमेंट कौन करती है? अपॉइंटमेंट करते हैं भारत के राष्ट्रपति। इतना क्लियर हो गया? बोलिए, इतना क्लियर हो गया? बताओ, इतना क्लियर हो गया? जल्दी बताओ। ठीक है, डीलिमिटेशन कमीशन बताता कौन है? भावना जी एक काम करता हूं, एक काम करता हूं, मैं ना पॉलिटी छोड़ देता हूं आज, ठीक है, मैं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में बता देता हूं, मैं आपको ऑप्शनल कैसे चुनना है ये बता देता हूं, मैं सेशन यही खत्म कर देता हूं, ठीक है। ये छोड़ो, आप ऑप्शनल के बारे में पढ़ लो क्लास में, यार जो पढ़ने आया वो तो पढ़ लो, क्यों जबरदस्ती सुबह सुबह यार मेरा मूड खराब कर रहे हो।
पॉलिटी की क्लास में क्या मैं इस क्लास को रोक के बताऊंगा कि ऑप्शनल कैसे चुना जाता है, और 36 बार इस चैनल पर सेशन लेके बता चुका हूं कि ऑप्शनल कैसे चुना जाता है, फिर भी वही सवाल आ जाता है कभी ना कभी। और ऐसे ऐसे बच्चों से आते हैं जो महीनों से जुड़े हुए हैं, महीनों से जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं वो मेरे से सवाल कर रहे हैं सर ऑप्शनल कैसे चुना जाता है। बंद कर देता हूं इसे, चलो खत्म करो, आज यहीं खत्म कर देते हैं सेशन को, ठीक है, आज यहीं खत्म कर देते हैं सेशन को भैया। इसके बाद बात कर लेते हैं कि कैसे चुना जाएगा। यार मतलब क्या बात है यार, ऑप्शनल कैसे चुना जाता है, जो पढ़ा रहा हूं यार वो पढ़ नहीं रहे हो, ये पता करना है ऑप्शनल कैसे चुना जाता है। चलो आगे बढ़ रहा हूं, टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी। तो हम क्या कर रहे हैं, हम राज्य को विभाजित कर रहे हैं टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में। करता कौन है ये काम? ये करता है डिलिमिटेशन कमीशन। डिलिमिटेशन कमीशन को बनाता कौन है? डिलिमिटेशन कमीशन को बनाते हैं पार्लियामेंट, कानून पारित करके। अपॉइंटमेंट कौन करता है, नियुक्ति कौन करते हैं? वो करते हैं हमारे राष्ट्रपति, प्रेसिडेंट। चिंता मत करो, कंटिन्यू कर रहा हूं। अरे भैया कंटिन्यू कर रहा हूं, चिंता मत करो, कंटिन्यू कर रहा हूं। भाई आप लोग ही तो बच्चों वाली हरकत कर सकते हो, मैं थोड़ी कर सकता हूं, मैं तो पूरी क्लास लेकर ही जाऊंगा। चलो भाई आगे बढ़ रहा हूं। अब समझ लेना संविधान क्या कहता है, अब समझ लेना संविधान क्या कहता है। संविधान में बात लिखी गई है, संविधान में यह बात लिखी गई है, प्रावधान किया गया है कि 530 सीटें है ना, राज्यों को कितनी सीटें दी गई हैं, स्टेट्स को कितनी सीट्स दी गई हैं, 530 सीट दी गई हैं। ये 530 सीटें, ये 530 सीटें जो डिवाइड की जाएंगी राज्यों के बीच में, वो कैसे की जाएंगी? हमने देखा कि भाई टोटल कितनी है, टोटल 550 हो सकती है। 550 में से 530 किसकी है, 530 राज्यों को देनी है। ये 530 सीटें जो आप राज्यों को आवंटित करोगे, ये 530 सीट्स जो आप स्टेट्स को एलोकेट करोगे, वो कैसे करोगे? तो वहां पर एक प्रावधान किया गया है। वो प्रावधान क्या है, यहां पर लिखा गया है, ratio between that number and its population is the same. वो प्रावधान क्या है? वो प्रावधान ये है, आप राज्यों को सीटें जो आवंटित कर रहे हैं वो कुछ इस तरीके से करेंगे कि हर राज्य को जितनी सीट्स दी गई हैं और उसकी जो जनसंख्या है, इनके बीच का जो अनुपात है वो पूरे भारत में सभी राज्यों के लिए सेम होना चाहिए। मैं यहां पर लिख देता हूं साइड में। सिस्टम क्या है? सिस्टम यह है, जो आपने स्टेट को सीट्स दी हैं, जो आपने राज्यों को सीटें आवंटित की हैं, सीट्स दी हैं, और जो राज्य की जनसंख्या है, पॉपुलेशन है, उसका अनुपात, उसका प्रपोर्शन सेम होना चाहिए पूरे भारत के लिए, कंप्लीट इंडिया के लिए। समझ में आई बात? समझ में आई बात? बोलो, समझ में आई बात? तो याद रखिएगा, हमारे संविधान में प्रावधान किया गया है, प्रोविजन है कि राज्यों को जो सीटें आवंटित की जाएंगी लोकसभा में, वो कुछ ऐसे की जाएंगी कि हर राज्य को जितनी सीट दी गई है और उसकी जो जनसंख्या है, इसके बीच का जो आप रेशियो निकालते हो, अनुपात निकालते हो, रेशियो निकाल रहे हो, वो सभी राज्यों के लिए क्या होना चाहिए, बराबर आना चाहिए, सेम होना चाहिए। इतना क्लियर हो गया? बोलो, इतना क्लियर हो गया? बताओ, इतना क्लियर है? ठीक है, ये अनुपात जो है ये सबके लिए बराबर होना चाहिए, ये रेशियो सबके लिए सेम होना चाहिए भारत के प्रत्येक राज्य के लिए। बताओ, इतना क्लियर हो गया? बोलिए, इतना क्लियर हो गया? ठीक है, इतना क्लियर, इतना क्लियर। इसके साथ साथ, इसके साथ साथ आप राज्य जो है, स्टेट जो है, राज्य को, स्टेट को आप टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी डिवाइड करते हो। राज्य को, स्टेट को टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी डिवाइड करते हो, निर्वाचन क्षेत्र में। और ये जो सीटें राज्य को दी गई थी, ये जो सीटें राज्य को दी गई थी, उन सीटों को टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी डिवाइड करते हो। ऐसा भी तो होता है भाई। हमने देखा कि एक तो हम लोकसभा में जो सीटें हैं वो राज्यों के बीच में विभाजित कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, एक तो हमने ये देखा। दूसरी चीज हमने क्या देखी, जो सीटें राज्यों को दी जाएंगी वो सीटें राज्यों में जो निर्वाचन क्षेत्र है, टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उनमें भी तो डिवाइड की जाएंगी, उसमें भी डिवाइड की जाएंगी। तो वहां पर भी यह प्रावधान है, वहां पर भी यह प्रावधान है कि राज्य के अंदर विद इन द स्टेट हर टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी को जितनी सीट्स दी जाएं और उसकी जो पॉपुलेशन है, उसकी जो पॉपुलेशन है, इनका रेशियो भी पूरे राज्य में सेम होना चाहिए। विद इन द स्टेट, राज्य के अंदर जो आप टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसीज डिवाइड कर रहे हो और उन्हें सीट्स एलोकेट कर रहे हो, इनके बीच का जो रेशियो है वो भी क्या होना चाहिए, वो भी सेम होना चाहिए। बोलो, ये बात समझ में आ गई?
ये बात समझ में आ गई? बोलिए, समझ में आ गई बात? तो दो चीजें याद रखनी है आपको, दो चीजें याद रखनी है। सबसे पहली तो ये कि जो स्टेट्स को सीट्स डिवाइड की जाती है हमारी लोकसभा में, ये जो 530 सीटें हैं जो राज्यों के बीच में डिवाइड की जाती है, वो कैसे की जा रही है? वो कुछ इस तरीके से की जा रही है कि हर राज्य को जो सीट दी गई हो और राज्य की जो जनसंख्या है, इसका जो अनुपात है, इसका जो अनुपात है, रेशियो है, वो क्या हो, वो बराबर हो सभी राज्यों के लिए। दूसरी चीज, जो आपने राज्यों को सीटें दे दी हैं, ये सीटें राज्यों में जो निर्वाचन क्षेत्र है, टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उनमें भी तो विभाजित होंगी, उनमें भी डिवाइड होंगी। वो डिवीजन कैसे होना चाहिए? वो डिवीजन ऐसे होना चाहिए कि हर निर्वाचन क्षेत्र को जितनी सीट दी गई है और उसकी जो अपनी जनसंख्या है, इनका भी जो रेशियो हो वो पूरे राज्य के भीतर, राज्य के अंदर बराबर होना चाहिए। दोनों बातें क्लियर हो गई। ये किया गया है संविधान में प्रावधान, ये किया गया है संविधान में प्रावधान, ठीक है। ये हो गया प्रावधान, यहां तक क्लियर है? बढ़ूं आगे? यहां तक क्लियर हो गया, आगे बढ़े। यहां तक क्लियर हो गया, आगे बढ़े। बोलिए, यहां तक क्लियर हो गया, आगे बढ़ जाएं। अब आते हैं रीएडजस्टमेंट, अब आते हैं रीएडजस्टमेंट। देखो यार, रीएडजस्टमेंट, अब देखो यार, अब ये याद रखना रीएडजस्टमेंट में क्या होगा। अभी तक हमने देखा जो हमने सीट्स एलोकेट किया वो किसके हिसाब से किया? जनसंख्या के हिसाब से, पॉपुलेशन के हिसाब से, ठीक है। हमने जो सीट्स आवंटित की है वो किसके अनुसार की है, किसके हिसाब से की है? हमने की है जनसंख्या के हिसाब से। जनसंख्या बदलती भी तो रहती है, चेंज भी तो होती रहती है। जनसंख्या बदलती भी रहती है, चेंज भी होती रहती है। किसी राज्य की जनसंख्या बढ़ जाएगी तो हो सकता है किसी की कम भी हो जाए, लेकिन भारत में ऐसा होता नहीं है। आमतौर पर भारत में ऐसा होता नहीं है, लेकिन एक्सपेक्ट तो किया जा सकता है ना, चेंज होगा, है ना। और हो सकता है किसी राज्य की जनसंख्या बहुत तेजी से बढ़ी हो, किसी की उतनी तेजी से ना बढ़े, किसी की बहुत तेजी से बढ़ी हो, किसी की उतनी तेजी से ना बढ़े। मैं देख रहा हूं बहुत सारे बच्चे जो है, कुछ ओवर स्मार्ट बालक भी हैं क्लास में, जो मुझे बताने की कोशिश कर रहे हैं कि सर जो आपने प्रावधान बताया है ये कुछ राज्यों पर नहीं लगता है। मेरे बच्चों जरा मेरी एक बात समझना, अगर मैं हलवा तो परोस नहीं रहा हूं क्लास में, अगर मैं आपको सारी चीजें क्लास में बता दूंगा तो आप लोग जो है ना जाकर किताब नहीं खोलेंगे, तो मुझे बताने से अच्छा यह है कि ये जो और क्लास में बैठे हैं ना, इन्हें जरा जाकर किताब खोलने दो। अगर सारी चीजें क्लास में मिल जाती है ना तो बच्चों की आदत इतनी गंदी होती है कि वो किताब तक खोलना पसंद नहीं करते। क्यों? क्योंकि भैया ये आ जाएंगे तो सारी चीजें बता देंगे, हम क्यों मेहनत करें अपनी तरफ से। तो भाई ये बार बार जो आप मुझे बता रहे हो ना, ये जो लिख रहे हो सर ये एक्सेप्शन है, ये होता है, भाई वो मुझे भी पता है, लेकिन अगर मैं बता दूंगा, अगर मैं बता दूंगा तो यहां पर तो हलवा पूड़ी परोस रहा हूं मैं, फिर तो कोई जाके किताब खोलेगा ही नहीं। क्यों? फिर तो सारी चीजें क्लास में मिल जाती है, किताब तो बेकार हो जाएगी। तो भैया जैसे पढ़ा रहा हूं, जो पढ़ा रहा हूं, मुझे पढ़ाने दो प्लीज, मुझे ना समझाओ। मुझे पता है क्या चीज बतानी है क्या नहीं बतानी, तभी तो पढ़ेंगे भाई, नहीं तो पढ़ेंगे थोड़ी। अगर सारी चीजें यहां मिल जाती ना तो कोई किताब ना खोलता, मैं बता रहा हूं आपको। तो जितना पढ़ा रहा हूं उतना पढ़ने दो, बाकी इनका काम है, ये जाएंगे किताब खोलेंगे पढ़ेंगे तभी तो समझ में आएगा। चलो अब यहां पर वापस आ जाओ। हाँ भाई, हम बात कर रहे हैं रीएडजस्टमेंट की। देखो क्या होता है, जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी, भाई अभी तक हमने राज्यों को जो सीटें आवंटित की, हमने जो स्टेट्स को सीट्स एलोकेट की हैं वो पॉपुलेशन के हिसाब से की हैं, प्लस राज्यों के अंदर जो हमने निर्वाचन क्षेत्रों को सीटें दी हैं वो भी किसके अनुपात में दी हैं, वो भी हमने जनसंख्या के अनुपात में दी है, है ना। <clears throat> ठीक है, वो भी हमने किसके अनुपात में दी है, जनसंख्या के अनुपात में दी है। अब जनसंख्या तो बदलेगी भी, जनसंख्या जो है वो तो बदलेगी भी, और जब जनसंख्या बदलेगी तो आपको सीटों का आवंटन भी चेंज करना पड़ेगा, है ना। जैसे जैसे जनसंख्या बदलेगी सीटों का जो एलोकेशन है, आवंटन है, वो भी तो बदलना पड़ेगा ना हमें। उसके लिए भी प्रावधान है, उसके लिए भी प्रोविजन किया गया। आप देख रहे हो आपके संविधान में कितने प्रावधान है, इसीलिए लेंदिएस्ट है, ऐसी बात नहीं है। ये जो लेंदिएस्ट है ये इसीलिए लेंदिएस्ट है क्योंकि एक एक प्रावधान बड़ी बारीकी से हमारे संविधान में किया गया। देख रहे हो आप, सारे प्रावधान किए गए, सारे प्रावधान किए गए। अब देखिए क्या होगा, पॉपुलेशन का जो आंकलन होता है, पॉपुलेशन का जो एस्टिमेशन होता है, वो एस्टिमेशन कब होता है? वो होता है हर दस साल में, एवरी टेन इयर्स। जनसंख्या का जो आंकलन होता है, जो गणना होती है, जिसे हम कहते हैं जनगणना, सेंसस, वो कब होती है? हर दस साल में होती है, हर दस साल में होती है। ठीक है, तो संविधान में यह लिखा गया है, ठीक है, संविधान में लिखा गया है कि हर जनगणना के बाद, हर जनगणना के बाद, हर सेंसस के बाद क्या किया जाएगा? सीट्स का रीएलोकेशन किया जाएगा। जो सीटें हमने राज्यों में बांटी हैं और राज्यों के अंदर जो सीटें निर्वाचन क्षेत्रों में बांटी गई हैं, इनका रीएडजस्टमेंट किया जाएगा, इनका पुनर्समायोजन किया जाएगा। पुनर्समायोजन क्यों किया जाएगा? पुनर्समायोजन इसलिए किया जाएगा क्योंकि जनसंख्या में बदलाव हो रहा है। बोलो इतनी बात क्लियर हो गई? चहल साहब फालतू के कमेंट मत करो, मत करो, मत करो, अभी भी समझा रहा हूं, मत करो, ब्लॉक हो जाओगे मेरे भाई, फ्लो टूटता है। मैं कई बार बता चुका हूं, जो फालतू की बातें आप लिख रहे हो, मजहब पढ़ना नहीं, पढ़ाई दिखाना भी चाहिए, मत करो ये कमेंट। मैं फिर कह रहा हूं, अगली बार ना मैं टोकूंगा नहीं, मैं ब्लॉक करूंगा। पढ़ाते समय बीच में जो फालतू के डिस्ट्रैक्शन होते हैं ना, मुझे पसंद नहीं है, फ्लो टूटता है पढ़ाने का, तो प्लीज ये काम मत कीजिए। ठीक हो गई बात? तो ये याद रखिएगा, हर दस साल में, हर दस साल में रीएडजस्टमेंट होगा। किस चीज का रीएडजस्टमेंट होगा? जो राज्यों को सीटें बांटी गई हैं और राज्यों के अंदर जो निर्वाचन क्षेत्र है उन्हें जो सीटें बांटी गई हैं उसका रीएडजस्टमेंट होगा। ठीक है, उसका रीएडजस्टमेंट होगा। किसके हिसाब से होगा? जनगणना के हिसाब से होगा, जो हर दस साल में होती है। इतनी बात क्लियर हो गई? इतनी बात क्लियर हो गई? बोलो, ये क्लियर है? अब समझना असली बात को, ठीक, अब समझना असली बात को जो यहां पर आ गई है। ये जो सीटों का आवंटन होगा या फिर ये जो रीएडजस्टमेंट होगा, ठीक है, ये जो रीएडजस्टमेंट होगा ये कौन करेगा और कैसे करेगा? संविधान में लिखा है कि पार्लियामेंट बताएगी। क्या लिखा है? संविधान में लिखा है कि पार्लियामेंट बताती है। तो हर जनगणना के बाद, ठीक, हर जनगणना के बाद हर दस साल में जो राज्यों को सीटें आवंटित की जाती हैं उनमें चेंज करना पड़ेगा जनसंख्या के आधार पर, और राज्यों के अंदर, राज्यों के अंदर जो हमारे यहां टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी है उनमें भी जो सीटें आवंटित की गई हैं उसमें चेंज करना पड़ेगा जनसंख्या के आधार पर। संविधान में प्रावधान किया गया और संविधान क्या कहता है, कौन करेगा ये? संविधान कहता है पार्लियामेंट बताएगी। क्या कहता है संविधान? ये कहता है, कौन बताएगा? पार्लियामेंट बताएगी कि ये रीएलोकेशन कैसे किया जाएगा, ये पुनर्वितरण जो किया जा रहा है, पुनर्समायोजन जो किया जा रहा है वो कैसे किया जाएगा, कौन बताएगा? पार्लियामेंट बताएगी। पार्लियामेंट क्या करती है? पार्लियामेंट हर सेंसस के बाद क्या करती है, वो परिसीमन आयोग का गठन कर देती है, डीलिमिटेशन कमीशन बना देती है। ठीक है, हर जनगणना के बाद, हर सेंसस के बाद पार्लियामेंट क्या करती है? पार्लियामेंट एक कानून लेकर आती है और कानून के जरिए क्या करती है? परिसीमन आयोग जो है वो बना देती है। इतनी बात क्लियर हो गई? ये बताओ पहले, इतनी बात क्लियर हो गई? ठीक है। तो हर सेंसस के बाद पार्लियामेंट क्या करती है? Parliament delimitation commission act pass करती है, जिससे परिसीमन आयोग डीलिमिटेशन कमीशन वो बना देती है, उसका गठन कर देती है। ठीक, ये डीलिमिटेशन कमीशन अभी तक देखा जाए तो एक, दो, तीन और चार बार बनाया गया है। भाई हमने तो कहा कि पार्ले ओ हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है? हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि हर जनगणना के बाद, हर जनगणना के बाद रीएडजस्टमेंट होना चाहिए। लेकिन जनगणना तो बहुत बार हो चुकी है, लेकिन परिसीमन आयोग कितनी बार बना है? परिसीमन आयोग केवल चार बार बनाया गया है। ठीक है, परिसीमन आयोग केवल चार बार बनाया गया, फोर टाइम्स। ऐसा क्यों? ठीक, ऐसा क्यों? भाई संविधान में तो यह प्रावधान है, जब जब जनगणना होगी, जब जब सेंसस होगा, उसके बाद पॉपुलेशन जो निकल कर आती है, जो पॉपुलेशन में चेंजेस होंगे, जो जनसंख्या में बदलाव होंगे, उनके आधार पर हम जो राज्यों को सीटें आवंटित कर रहे हैं उसमें भी बदलाव करना पड़ेगा। ऐसे ही राज्यों के अंदर जो हमारी टेरिटोरियल कॉन्स्टिट्यूएंसी है, निर्वाचन क्षेत्र है, उनको जो सीटें एलोकेट कर रहे हैं उसमें भी बदलाव करना पड़ेगा। संविधान तो यह कहता है। तो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद अगर मैं देखूं तो इक्यावन में हुई होगी जनगणना। जनगणना हर ऑड साल में हो जाती है, इक्यावन में हुई होगी, मतलब डेकेड जहां से शुरू होती है तब हो जाती है। तो इकसठ में भी हुई होगी, फिर इकहत्तर में भी हुई होगी, फिर इक्यासी में भी हुई होगी, इक्यानवे में भी हुई होगी, दो हज़ार एक में भी हुई होगी। लेकिन यहां पर तो केवल चार बार बनाया गया। ऐसा क्यों किया गया? इसका जवाब फिर नेक्स्ट क्लास में खोजेंगे। इसका जवाब आपको लक्ष्मीकांत में भी मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो लक्ष्मीकांत उठाइए, उसे पढ़िए, आपको इसका जवाब उसमें भी मिल जाएगा। नहीं तो नेक्स्ट क्लास में इसके जवाब को डिस्कस हम कर लेंगे। ठीक है, तो इसका जवाब कल की क्लास में डिस्कस करते हैं। मैं ये चाहूंगा कि एम लक्ष्मीकांत उठाओ और उससे पढ़ने की कोशिश करो, आपको समझ में आएगा ऐसा क्यों हो रहा है। ठीक है, और बता दूं मैं आपको जाने से पहले, अगर वीडियो लाइक नहीं किया तो यार वीडियो लाइक कर देना। आज वैसी मुझे लग रहा है, मुझे लग रहा है आज आज भी राखी का जो है खुमार बच्चों पे चढ़ा हुआ है। आज भी बच्चे राखी बना रहे हैं, आधे बच्चे तो क्लास से ही गायब हैं। बिल्कुल पूर्णिमा जी, कल पढ़कर आइएगा। देखिए अगर आप पढ़ के आएंगे तो बहुत मजा आएगा। देखो कुछ चीजें मैं जानबूझ के छोड़ देता हूं, मैं बता रहा हूं आपको, कुछ चीजें मैं क्लास में जानबूझ के छोड़ देता हूं। क्यों? क्योंकि बच्चा खुद भी तो जाके एफर्ट ले, खुद भी तो पढ़े। सारी चीजें मैं ही परोस दूंगा ना क्लास में तो आप किताब ही नहीं खोलोगे। किताब खोलो, उसे पढ़ो, उसमें बहुत कुछ मिलेगा, बहुत कुछ मिलने वाला है। ठीक, बैचेस के बारे में बता दूं, नए बैचेस आए उनके बारे में बता देता हूं, थोड़ा सा वेट कर लेना। ये तो तीन अगस्त वाला बैच है, थर्ड अगस्त से बैच शुरू हुआ है। कंप्लीट फाउंडेशन बैच है, प्रीलिम्स मेंस का पूरा जीएस कवर हो जाएगा। सीसैट की भी रिकॉर्डेड क्लासेस आपको इसमें मिल जाएंगी। जो इसमें हमारे साथ जुड़ना चाहता है आप कूपन कोड वाई तीन सौ पैंसठ लगा लो, वाई थ्री सिक्सटी फाइव, और जुड़ जाओ। एट्टी सेवन हंड्रेड रुपीज में बैच आपको मिल जाएगा। फाउंडेशन बैच है, प्रीलिम्स मेंस सब कुछ कवर हो जाएगा, मतलब पूरा जीएस कवर हो जाएगा, सीसैट कवर हो जाएगा, आंसर राइटिंग, एसे राइटिंग सब कुछ। इसमें आपको मेंटोरशिप भी मिल जाएगा, तो मेंटोर्स आपको असाइन किए जाएंगे, पूरे साल मेंटोर आपके साथ रहेंगे, आप मेंटोर्स की गाइडेंस में पढ़ेंगे, ठीक है। तो मेंटोरशिप प्रोग्राम जो है वो भी इसका पार्ट है, वो भी इसमें जुड़ा हुआ है जो आपको दिख रहा है। अगर आप अलग से हमारे मेंटोरशिप प्रोग्राम में हमारे साथ जुड़ना चाहते हो, ये मेंटोरशिप प्रोग्राम अभी हम लेकर आए हैं, अभी अभी स्टार्ट हुआ है, जहां पर आपको मेंटोर्स दे दिए जाएंगे, वन टू वन आपके सेशंस होंगे, वन टू वन इंटरेक्शन होगा, कॉल पे आप उनके साथ जुड़ सकते हैं, पूरे महीने बातचीत होगी। लगभग आपके सोलह सेशंस हैं, एक महीने का मेंटोरशिप प्रोग्राम होता है, सोलह सेशंस मिलेंगे जहां पर आप अपने मेंटोर से बातचीत कर सकते हैं, अपने डाउट्स जो भी हैं, क्वेश्चंस क्वेरीज वो सॉल्व कर सकते हैं। इसमें जुड़ना है, कूपन कोड वाई तीन सौ पैंसठ लगाओगे तो ये बैच मिल जाएगा आपको लगभग लगभग बाईस सौ पचास रुपए का, ट्वेंटी टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का मिल जाएगा। वन मंथ लॉन्ग ये प्रोग्राम है, कूपन कोड लगाना वाई तीन सौ पैंसठ। हाँ, जिसने फाउंडेशन बैच ले लिया है, जिसके पास महापैक है, आपको अलग से नहीं लेना, आपको ये उसी में जुड़ जाएगा, उसी में मिल जाएगा। इसके साथ साथ एनसीईआरटी का रिकॉर्डेड क्लासेस आ गई हैं, यहां पर आपको जो एनसीईआरटी के लेक्चर्स मिलेंगे वो रिकॉर्डेड मिलेंगे, लेकिन लाइव सेशंस भी कंडक्ट कराए जाएंगे जहां पर आपके एनसीईआरटी के जो भी डाउट्स हैं, सेशंस के जो भी डाउट हैं, जो रिकॉर्डेड सेशंस के डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। तो यहां पर लाइव सेशंस भी हैं डाउट क्लियरिंग के लिए और रिकॉर्डेड क्लासेस आपको मिल ही रही हैं। ये प्रोग्राम भी लॉन्च हो गया, पंद्रह अगस्त से आपको क्लासेस मिलने लग जाएंगी। इसमें फिफ्टींथ ऑफ अगस्त से बैच जो है स्टार्ट हो जाएगा, तो यहां पर आपको क्लासेस अपलोड हो जाएंगी, आप रिकॉर्डेड क्लासेस देख सकते हैं। एनसीईआरटी का बैच है, कूपन कोड वाई तीन सौ पैंसठ लगाओगे तो काफी सस्ते में दो दो ढाई हजार रुपए के आसपास ये भी आपको, ठीक है, मिल जाएगा। और इसके साथ साथ जो हमारी एक्सटर्नल फैकल्टीज हैं, जो बड़े बड़े नाम हैं, आपने सुने होंगे, आशीर्वाद सर हो गए, उन लोगों का भी बैच आ गया है। कंप्लीट प्रीमियम फाउंडेशन बैच है। अगर आप प्रीमियम फाउंडेशन बैच में जुड़ना चाहते हैं तो ये सारी फैकल्टीज जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपने देखा होगा शाम को भी क्लासेस चलती है, तो सारी फैकल्टीज आपको ये शाम में पढ़ा रही हैं, तो इनके भी बैचेस आ गए हैं, आप इसमें भी इनरोल कर सकते हैं। आशीर्वाद सर का करंट अफेयर्स का बैच आ गया, अगर आप चाहें आप करंट अफेयर्स का जो बैच है इसमें भी जुड़ सकते हैं। कोई भी बैच लोगे, ठीक है, कोई भी बैच लोगे, कूपन कोड वही रहेगा, कूपन कोड सेम लगा लेना, वाई तीन सौ पैंसठ, Y three sixty five, Y three sixty five coupon code लगा लोगे तो ये बैच आपको अठहत्तर परसेंट तक के डिस्काउंट में मिल जाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए। और हाँ, ईपीएफओ का पेपर आ रहा है भाई, इसकी तैयारी जरूर कर लेना, मैं फिर कह रहा हूं आप लोगों से, इसकी तैयारी जरूर कर लीजिएगा। ईपीएफओ का पेपर आ रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है।
नोटिफिकेशन किसी भी दिन आपको देखने को मिल सकता है। अच्छी अपॉर्चुनिटी है सभी सिविल सर्विसेज या स्टेट पीसीएस के एस्पिरेंट्स के लिए। एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास से आपकी स्टार्टिंग हो जाएगी इस बैच, मतलब इस जो है जॉब में, तो ये बहुत अच्छा आपके लिए ऑल्टरनेटिव होने वाला है, ठीक है। और लक्ष्य 3.0, लक्ष्य 3.0 जो है ये हमारा आर ओ ए आर ओ का बैच है, आर ओ ए आर ओ का बैच है, आप इसमें भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो जो भी बैच परचेज करना है यार, कूपन कोड लगा लेना वाई तीन सौ पैंसठ, सस्ते में मिल जाएगा। और इसके अलावा स्टेट सिविल सर्विसेज के बैचेस शुरू हो रहे हैं, आर ए एस का तो शुरू हो चुका है, ये स्टेट सिविल सर्विसेज के बैचेस 16 तारीख से शुरू हो रहा है, 16 अगस्त। तो अगर आप इन स्टेट सिविल सर्विसेज के बैचेस को ज्वाइन करना चाहते हैं 16 अगस्त, कूपन कोड लगा लीजिए, लगभग लगभग तेईस सौ चौबीस सौ रुपए के आसपास आपको ये मिल जाएंगे, ठीक है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं यश जी। देखिए यार, क्लास का पर्पस ये नहीं होता कि सारी चीजें आपको बता दूं, क्लास का पर्पस ये है जो मेजर चीजें हैं वो मैं आपको समझा दूं, वो मैं आपको बता दूं, लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी होनी चाहिए जो क्लास में डिस्कस ना करूं, अदरवाइज क्या होगा ना, बच्चा जाके किताब कभी उठाएगा ही नहीं। पर्पस ये होना चाहिए कि मैं आपके लिए सब्जेक्ट को आसान बनाऊं, लेकिन आप भी घर पे बैठकर मेहनत करें, आप भी घर पे बैठकर किताब को खोलें और किताब को पढ़ें। आपने रिवीजन कर लिया, बहुत अच्छी बात है, आपने पढ़ लिया, आप रिवाइज करो, वेरी गुड। लेकिन ये जो और बैठे हुए हैं ना, अगर मैं सब कुछ इन्हें यहां पर परोस दूंगा, सब कुछ बता दूंगा, तो क्या होगा ना, खुद किताब नहीं उठाएंगे। और देखिए हर चीज क्लास में कवर नहीं हो सकती। एम लक्ष्मीकांत इतनी बड़ी बुक है, उसमें इतनी निटिग्रिटीज, इतनी डिटेल्स है कि सारी चीजें कवर नहीं हो पाएंगी। लेकिन हाँ, जब ये जाकर पढ़ेंगे तो इनको भी पता लगेगा कि हाँ यार ये प्रावधान भी है, ये प्रोविजन भी है, ये भी चीज पढ़नी है, वो भी चीज पढ़नी है। तो उस माइंडसेट से पढ़ाई करेंगे तो जितना मैं पढ़ा रहा हूं उतना तो कवर हो ही रहा है, खुद भी तो कवर करना पड़ेगा, क्योंकि यूपीएससी तो ऐसी प्रिपरेशन है कि खुद जितनी मेहनत करोगे उतना आपको रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। तो बैचेस में भी मुलाकात होगी। देखो यूट्यूब पे तो डेली आपसे मिलता हूं, लेकिन बैचेस में भी आपसे मुलाकात हो जाएगी। जैसे फाउंडेशन बैच, फाउंडेशन बैच में 16 अगस्त से मेरी ही क्लासेस शुरू हो रही है पॉलिटी की। जो जो जुड़ना चाहता है आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। कूपन कोड लगा लेना बस वाई तीन सौ पैंसठ, जिससे आपको डिस्काउंट मिल जाए, ठीक है। चलो 4 बजे मिलता हूं आंसर राइटिंग क्लास में। Thank you everyone, thank you.